हेलो एवरीवन, मैं हूं Advocate Rahul Mishra और आज मैं बात करूंगा कि अगर आपकी wife ने आपके अगेंस्ट बहुत सारे केसेस लिखा रखे हैं तो उनके ऊपर प्रेशर क्रिएट करने के लिए या उनके गलत कृत्यों के लिए जो उन्होंने आपके साथ किए हुए हैं उनको सजा दिलाने के लिए आप कौन कौन से केसेस करेंगे। मतलब कि आज का वीडियो है काउंटर केसेस के ऊपर। आज का वीडियो उन महिलाओं के लिए है जो झूठे केसेस, फर्जी केसेस, फेक और वेग एलिगेशंस लगा के कराती हैं, ना कि उन महिलाओं के लिए जो वास्तविकता में पीड़ित हैं। जो लोग वास्तविकता में पीड़ित हैं उनसे मेरी सिंपैथी है, उनको मेरा समर्थन है। बहुत सारी महिलाएं भी मेरी क्लाइंट हैं जिनको मैं डेफिनेटली सपोर्ट करता हूं, लेकिन ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके ऊपर फर्जी मुकदमे लिखाए गए हैं। तो ऐसे में अगर किसी को लग रहा है कि मेरा वीडियो महिलाओं को टारगेट करने के लिए है तो कतई नहीं। अगर आपको ऐसा लगता है तो आप वीडियो देखना बंद कर सकते हैं बिल्कुल। चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं काउंटर केसेस की, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से कहूंगा कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पहली बार आ रहे हैं या अभी तक आप लोगों ने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोगों को भय है कि कोई आपके अगेंस्ट फर्जी मुकदमे लिखा सकता है, मैं अपने हर वीडियो में बताता हूं, सेक्शन 39 की इंफॉर्मेटरी पिटीशन ऑनरेबल सीजीएम सर की कोर्ट में डालिए, उन मुकदमों से आपको निजात मिल जाएगी, उससे काफी बचाव आपको मिलेगा। उसमें कोई मदद चाहिए तो आप मुझसे बात कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में है व्हाट्सएप का, वहां पर अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराइए, उसके बाद आप मुझसे बात कर सकते हैं। हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए जब भी matrimonial डिस्प्यूट होगा हस्बैंड wife के बीच में, wife न जाने क्या क्या केसेस आपके ऊपर लिखा देंगी, जैसे 377 लगवा देंगी, तीन सौ चौवन लगवा देंगी और जो है 406 लगा देंगी, 323, 504, 506, ना जाने जाने कितने सेक्शंस आपके ऊपर लगा देंगी। लेकिन as a husband, as a family member of her, आपके ऊपर भी अत्याचार होते हैं, आपके भी कुछ अधिकार हैं और आपके साथ भी ये चीजें होती हैं। हो सकता है उनके परिवार वालों ने, आपके ससुराल वालों ने, यानी कि पत्नी के मायके वालों ने आपके साथ गाली गलौज करी हो, मारपीट करी हो, धमकियां दी हो, या कुछ आपका सामान लेके चले गए हो, या कुछ ऐसे एक्टिविटी करी हो जो अनटॉलरेबल हो लेकिन आप टॉलरेट कर रहे हो। तो आपके पास भी रेमेडीज हैं, आपके पास भी उपचार हैं उन चीजों से अपने आप को बचाने के लिए, उनसे मुक्त होने के लिए और उनके गलत कृत्यों के लिए उनको सजा दिलाने के लिए आपके पास पूरे के पूरे रेमेडीज अवेलेबल हैं। तो आईपीसी के आज मैं आपको महत्वपूर्ण 10 धाराओं के बारे में बताऊंगा जिनका इस्तेमाल करते हुए आप अपने पत्नी पक्ष के ऊपर केसेस कर सकते हैं और उनको चित्त कर सकते हैं, उनको उनको घुटनों पर ला सकते हैं अगर उन्होंने गलत किया हुआ है कानूनी तरीके से। ठीक है, आज जिन धाराओं को मैं बता रहा हूं उसमें कितनी पनिशमेंट होगी, उसकी सजा क्या होगी, वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए पहली धारा है आईपीसी की 323। अगर आपके साथ मारपीट करी जाती है, लड़ाई झगड़ा किया गया, मारा गया, आपके ऊपर जरा सा भी हैंड टच कर दिया गया, तो आपके पास ऑप्शन है, आपके पास एविडेंस हो, आप जाइए पुलिस स्टेशन में एफआईआर लिखाइए कि आपके साथ मारपीट करी गई, हल्की मारपीट होगी तो 323 की धारा में मुकदमा दर्ज किया जाएगा। उस दशा में अगर आरोप साबित हो जाएगा तो आरोपी को अपराधी बनाया जाएगा और अपराधी को उसके लिए 1 साल की सजा और फाइन दोनों से, या फाइन या 1 साल की सजा से दंडनीय किया जा सकता है। 324 आईपीसी इसी तरीके से है कि अगर आपको धारदार हथियार से हमला किया गया है, ग्रीवियस हर्ट देने की कोशिश करी, गंभीर चोटें पहुंचाई गई है, तो इस कंडीशन में आप तीन साल की सजा उनके घर वालों को, उनको जो जिस व्यक्ति ने भी करा हुआ है, सिर्फ matrimonial डिस्प्यूट को लेके नहीं है, हर चीज को लेके है कि उस व्यक्ति ने जिसने आपके ऊपर धारदार हथियार से हमला किया, जिससे आपकी जान चली जाए या चोटिल हो जाए आप, उसके लिए तीन साल की सजा और फाइन दोनों दिया जा सकता है। उसके बाद अगर आपको मारा पीटा गया और आपकी हड्डियां टूट गई हैं तो आईपीसी की धारा 325 में आप मुकदमा लिखा सकते हैं। इसके लिए आप इसमें सात साल की सजा और फाइन दोनों दिला सकते हैं। उसके बाद अगर कोई आपकी एब्सेंस में, जैसे आप अपने घर पर नहीं, आपके ससुराल वाले यानी कि पत्नी के मायके वाले आते हैं, सामान वामान लेकर चले जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप धारा 380 में चोरी का मुकदमा उनके अगेंस्ट लिखा सकते हैं। इसके लिए उनको आप सात साल की सजा कारित करा सकते हैं और साथ ही साथ फाइन भी उनके ऊपर लगवा सकते हैं। उसके बाद आप ये जानिए कि अगर धारा तीन सौ चौरासी भी आप उनके ऊपर लगवा सकते हैं। अगर मान लीजिए डरा धमकाकर वसूली करते हैं कि तुम इतना पैसा दे दो नहीं तो ये कर देंगे वो कर देंगे, तुम्हारे ऊपर झूठे मुकदमे लिखा देंगे, जान देके तुम्हें फंसा देंगे, ये सारी की सारी धमकी अगर आपको दी जा रही है तो इसके लिए आप तीन सौ चौरासी में मुकदमा लिखाइए और उसके लिए तीन साल की सजा और फाइन दोनों इसमें बताया गया। उसके बाद 389 आईपीसी का 389 लगाइए जब आपको झूठे केसेस में फंसाने की धमकी दी जाती है, उसके लिए 10 साल की सजा और फाइन दोनों आप करा सकते हैं। झूठे केस कैसे कि दहेज का मुकदमा लिखा देंगे, जान देके तो मर जाएंगे और ये सब चीजें कर लेंगे, तुमको तुम्हारे घर वालों को फंसा देंगे, नौकरी छीन लेंगे, ये सब चीजें जो कही जाती हैं उस ऐसी धमकियां दी जा रही हैं झूठे केस में फंसाने की, फॉल्स और फ्रिवलेस केसेस में, जैसे 377 के एलिगेशन लगा देंगे, तीन सौ चौवन के लगा देंगे, ये सब परिवार वालों की जिंदगी खराब कर देंगे, ये अगर कहा जा रहा है तो इस कंडीशन में आप जो है क्या कर सकते हैं, सीधा सीधा इनके ऊपर 389 आईपीसी में मुकदमा लिखाकर आप उनको जेल भेज सकते हैं। एक चीज और मैंने अभी स्टार्टिंग में वीडियो के बताई, फिर बता रहा हूं कि अगर आपको एप्रीहेंशन है कि कोई आपके अगेंस्ट मुकदमे लिखा सकता है झूठे, तो इस कंडीशन में सेक्शन 39 की पिटीशन आप ऑनरेबल सीजीएम साहब की कोर्ट में दीजिए, उसमें कोई मदद चाहिए आप मुझसे बात कर सकते हो, मैं आपको डेफिनेटली उसके लिए गाइड कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद 406, 406 यानी कि पत्नी स्त्री धन की रिकवरी के लिए आपके ऊपर मुकदमा लिखा दी कि मेरा स्त्री धन रख लिया, और इस, ये सिर्फ स्त्री धन के लिए नहीं होता, this is basically criminal breach of trust, यानी कि आपने उनको कोई सामान दिया था रखने के लिए और गुड फेथ में आकर उन्होंने आपका सामान गायब कर दिया और वो डिलीवर आपको नहीं किया, वापस नहीं किया और लेके अपने साथ गोल हो गई, तो इस कंडीशन में भी आप उनके ऊपर ये मुकदमा लिखा सकते हो 406 आईपीसी का, इसमें तीन साल की सजा और फाइन दोनों का प्रावधान किया गया है। उसके बाद आप लिखा सकते हो उनके ऊपर चार सौ निन्यानबे आईपीसी में मुकदमा, जिसको डेफेमेशन बोलते हैं, जैसे आपकी ऑफिस प्रमाइस पर, प्रमाइसिस पर जाकर उन्होंने लड़ाई झगड़ा करा, गाली गलौज करा और जो है आपके अगेंस्ट जो है सोशल मीडिया पर कुछ लिख दिया कि आप इंपॉर्टेंट हैं, और जो मतलब पब्लिक डोमेन में बात नहीं जानी चाहिए थी apart from husband and wife, वो सारी की सारी चीजें उन्होंने कर दी, जिससे आपकी बेइज्जती हो गई, जगहसाई हो गई, आप कहीं मुंह दिखाने लायक बचे नहीं। इसलिए आप इस कंडीशन में ये मुकदमा उनके ऊपर लिखाएंगे तो उनको डेफिनेटली सजा होएगी। अगर आपके पास अप्रोप्रिएट एविडेंसेस हैं तो दो साल की सजा और फाइन दोनों आप उनको करा सकते हैं इस कंडीशन में। अब अगर आपके साथ गाली गलौज करी गई है पत्नी या उसके परिवार द्वारा, तो आप उसको दो साल की सजा दिला सकते हैं और फाइन लगवा सकते हैं, उसमें लगेगी आईपीसी की धारा 504। उसके बाद आखिरी और दसवीं धारा है 506 अगर गंभीर धमकी दी जा रही, मतलब जान से मारने तक की धमकी आपको दे दी जा रही, तब आप दो साल की सजा इनको करा लेंगे और फाइन करा लेंगे। इस तरीके से आपको ये सारा का सारा क्लियर हो गया कि कैसे आपको काउंटर केसेस करने हैं, किन सेक्शंस में करने हैं, किन आधारों पर करने हैं। मैंने आपको सारा कुछ क्लियरिफाई कर दिया है। इस वीडियो की जानकारी आपको डेफिनेटली पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना कतई मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर Facebook, Instagram, Twitter पर आपने मुझे अभी तक फॉलो नहीं किया तो प्लीज आप वहां पर फॉलो करिएगा। मैं डेफिनेटली आपकी हेल्प करने के लिए 24 घंटे रेडी हूं। Thank you so much. जय हिंद।